हेलो नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, राजस्थान पशु परिचर भर्ती परीक्षा 2024 एनिमल अटेंडेंट के लिए दोस्तों आज का ये मॉडल पेपर भाई उनतीसवां आज आपके सामने दोस्तों लेकर आ चुका हूँ। बिल्कुल दोस्तों इससे पहले हमारे 28 मॉडल पेपर भाई कंप्लीट हो चुके हैं। अगर दोस्तों आपने नहीं देखा तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, प्लस दोस्तों आपको पशु परिचर वाले पार्ट बी का कंप्लीट क्लासेज का दोस्तों लिंक आपको इस क्लासेज के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आपको दे दूंगा। ठीक है, तो जाकर दोस्तों जरूर देखना, बिल्कुल एक ऑथेंटिक यूनिक और एक जेन्युइन कंटेंट द्वारा दोस्तों तैयार किए गए मॉडल पेपर है जो सीधा दोस्तों आपकी एग्जाम में एक रामबाण एक मील का पत्थर दोस्तों साबित होंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस उनतीसवें मॉडल पेपर का पहला प्रश्न क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा पहला ही प्रश्न भाई बड़ा गजब का है। क्या बोल रहा है, पन्ना मीणा का कुंड दोस्तों कहाँ स्थित है? उदयपुर में, नाथद्वारा में, जयपुर में या दोस्तों जैसलमेर में। बताइए दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। ये पन्ना मीणा का कुंड बड़ा इंपॉर्टेंट है और ये दोस्तों हमारे जयपुर जिले में स्थित है। उत्तर नंबर दोस्तों सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर आपको पूछ ले कि नाहर सागर कुंड कहाँ स्थित है, नाहर सागर कुंड दोस्तों ये पूछ ले आपको ये, ये कहाँ स्थित है, ये दोस्तों बूंदी जिले में स्थित है। इस बात का ध्यान रखना, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, इसके अलावा देखिए दोस्तों जेत सागर तालाब पूछ लेना, जेत सागर तालाब ये कहाँ पर स्थित है, ये भी दोस्तों एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है, तो ये भी दोस्तों हमारी बूंदी जिले में भाई स्थित है। ठीक है, इसके अलावा देखिए दोस्तों एक तालाब और है जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है भाई, किशोर सागर तालाब, नोट करना, किशोर सागर तालाब दोस्तों ये कहाँ पर स्थित है, तो ये दोस्तों हमारे कोटा जिले में स्थित है। इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर आपको पूछ ले मामा देव का कुंड कहाँ स्थित है, मामा देव का कुंड दोस्तों कहाँ स्थित है, मामा देव का कुंड तो ये दोस्तों हमारे राजसमंद के कुंभलगढ़ के किले में दोस्तों स्थित है, कुंभलगढ़ में स्थित है मामा देव का कुंड। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में काफी बार पूछा गया है। और एक क्वेश्चन और रह गया, अगर आपको पूछ ले भीमलत कुंड, भीमलत कुंड या दोस्तों भीमलत जलाशय अगर आपको पूछ ले ये कहाँ स्थित है, ये दोस्तों चित्तौड़गढ़ के किले में स्थित है भाई, चित्तौड़गढ़ के किले में स्थित है। ये सभी क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में पूछे गए हैं, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना है ना। किशोर सागर तालाब, नाहर सागर कुंड, जय सागर कुंड, मामादेव का कुंड या दोस्तों भीमलत कुंड, ये सभी क्वेश्चन एग्जाम में दोस्तों बार बार रिपीट होते हैं, तो रट लेना भाई। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, उत्तर नंबर दोस्तों सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों बड़ा गजब का प्रश्न है भाई, क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर सड़सठ हमारा क्वेश्चन है, राजस्थान की निम्नलिखित में से कौन सी झील को रामसर वेटलैंड कन्वेंशन में दोस्तों शामिल किया गया है? जयसमंद झील में, आना सागर झील को, सांबर झील को या दोस्तों हमारे पचपदरा झील को। देखिए दोस्तों रामसर वेटलैंड कन्वेंशन या दोस्तों हमारी बोल दो इसको वेटलैंड साइट में दोस्तों कौन सी झील को शामिल किया गया है, तो दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा भाई। ठीक है, जो सांबर झील है दोस्तों जयपुर जिले में, इसको दोस्तों रामसर वेटलैंड कन्वेंशन में शामिल किया गया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और दोस्तों पूछ ले कि कब शामिल किया गया, तो दोस्तों यहाँ पे डेट बड़ी इंपॉर्टेंट है, नोट करना, इसको दोस्तों 23 मार्च 1990 में दोस्तों इसको शामिल किया गया था, ठीक है। रामसर झील को वेटलैंड कन्वेंशन में कब शामिल किया गया? 23 मार्च 1990 को, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर मैं बात करूँ भाई हमारी सांभर झील की, यहाँ पे नोट करना कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ, एक मिनट रुकिए। देखिए दोस्तों अगर मैं बात करूँ यहाँ पर भाई सांभर झील की, जहाँ से दोस्तों अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सांभर झील भाई नोट कर लेना, ठीक है। सांभर झील दोस्तों ध्यान रखना हमारी राज्य की सबसे बड़ी, सबसे बड़ी दोस्तों क्या है, खारे पानी की झील है, इस बात का ध्यान रखना। खारे पानी की दोस्तों क्या है, खारे पानी की झील है दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। राज्य की सबसे बड़ी झील है खारे पानी की झील सांभर झील। इसके अलावा दोस्तों नोट करना, ये देश के कुल 8.7% दोस्तों नमक का उत्पादन करती है सांभर झील, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों इसमें टोटल 5 नदियों का पानी आता है। कितनी नदियों का पानी आता है? 5 नदियों का पानी आता है। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है और पांचों की पांचों नदियां दोस्तों एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ी इंपॉर्टेंट है। कौन कौन सी नदियाँ हैं तो यहाँ पे नोट करना दोस्तों, एक तो खारी नदी, खारी नदी हो गई, एक हो गई खंडेला नदी, एक हो गई दोस्तों हमारी रूपनगढ़ नदी, रूपनगढ़, खारी खंडेला रूपनगढ़, एक हो गई दोस्तों मेंथा नदी, एक हो गई मेंढा नदी, मेंढा नदी, ठीक है। ये पांचों नदियों का पानी दोस्तों हमारे इस सांभर झील में दोस्तों आता है, इस बात का आपको मालूम होना चाहिए। और अगर आपको क्वेश्चन ये पूछ ले कि सांभर झील में सर्वाधिक लवण की मात्रा है ना, यहाँ पे नोट करना, सर्वाधिक लवण की मात्रा दोस्तों कौन सी नदी लाती है सांभर झील में, तो दोस्तों ये मेंढा नदी लाती है, इस बात का दोस्तों भाई थोड़ा सा ध्यान रख लेना। ये तो होगी दोस्तों हमारी सांभर झील की बात। और राजस्थान में दो ही दोस्तों ऐसे स्थल है जो रामसर कन्वेंशन में भाई शामिल है। कौन कौन से? एक तो हमारी सांभर झील और दूसरा दोस्तों स्थल है केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य है ना, केवलादेव घना पक्षी राष्ट्रीय उद्यान, घना पक्षी राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों ये कहाँ पर स्थित है? ये दोस्तों स्थित हमारा भरतपुर में भाई, ठीक है। तो दोस्तों ये दो कन्वेंशन स्थल जो हमारी रामसर साइट में शामिल है। और दोस्तों ध्यान रखना इसको कब शामिल किया गया था, तो इसको दोस्तों 1981 में शामिल किया गया था, इस बात का दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। <clears throat> ये तो हो गई दोस्तों सांभर झील की बात। अब दोस्तों अगर आपको क्वेश्चन यहाँ पर ये पूछ ले कि राष्ट्रीय झील संरक्षण कार्यक्रम में, राष्ट्रीय झील जो संरक्षण कार्यक्रम है उसमें दोस्तों राजस्थान की है ना कितनी झीलों को दोस्तों शामिल किया गया है? राष्ट्रीय झील संरक्षण कार्यक्रम के तहत दोस्तों राजस्थान की 6 झीलों को शामिल किया गया। अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछ ले तो, और 6 जिले दोस्तों कौन कौन सी अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं तो नोट करना। इनमें दोस्तों देखें दो जिले तो जो दो झीलें तो दोस्तों अजमेर की है, ठीक है। दो झीलें दोस्तों हमारी उदयपुर की है, उदयपुर की, और दोस्तों एक झील है वो दोस्तों हमारी जयपुर की है, और एक झील दोस्तों हमारी सिरोही की है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों उनका नाम भी देख लीजिए। दो झीलें अजमेर की कौन कौन सी है? एक तो है आना सागर, आना सागर झील, इसका निर्माण अर्णोराज ने करवाया था। एक है दोस्तों हमारी अजमेर में, अजमेर में दोस्तों आना सागर हो गई, एक होगी पुष्कर झील, ठीक है। ये दो झील हो गई। दो झीलें उदयपुर में कौन कौन सी है? एक है दोस्तों फतेह सागर झील, फतेह सागर झील, और एक है दोस्तों पिछोला झील। ये दो झीलें हो गई दोस्तों उदयपुर की। जयपुर की कौन सी झील है? जयपुर की मानसागर झील है, जिसके अंदर दोस्तों जल महल बना हुआ है, मानसागर झील, ठीक है। सिरोही की दोस्तों नक्की झील है, नक्की झील। तो इन दोस्तों छह झीलों को यहाँ पे नोट करना, दो दो चार पाँच छः, इन छह झीलों को दोस्तों टोटल राष्ट्रीय झील संरक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत शामिल किया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, ऐसा कंटेंट आपको पूरे यूट्यूब पर देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या होगा भाई। यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा, बड़ा गजब का प्रश्न है भाई, क्या बोल रहा है देखिए, निम्न निम्नलिखित में से कौन सा पुरातात्विक स्थल दोस्तों और नदी सुमेलित नहीं है। एक तरफ पुरातात्विक स्थल या सभ्यताएं दे रखा है और एक तरफ नदी दे रखा है, इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है? जोधपुरा सभ्यता किस नदी के किनारे स्थित है? साबी नदी के किनारे, बिल्कुल सही बात है दोस्तों, बिल्कुल करेक्ट बात है। ओजियाना सभ्यता हमारी भीलवाड़ा जिले में स्थित है, ये भी दोस्तों खारी नदी के किनारे स्थित है, ये बात भी बिल्कुल सही है, ठीक है जी। कालीबंगा सभ्यता घग्गर नदी के किनारे स्थित है, ये बात भी बिल्कुल सही है। लेकिन दोस्तों जो बालाथल सभ्यता है ना, ये कांतली नदी के किनारे स्थित नहीं है। बालाथल सभ्यता यहाँ पे नोट करना बनास नदी के किनारे स्थित है। कहाँ पर स्थित है? बनास नदी के किनारे स्थित है दोस्तों हमारी बालाथल सभ्यता। और बालाथल सभ्यता दोस्तों है कहाँ पर? ये दोस्तों उदयपुर में स्थित है, उदयपुर में स्थित है बालाथल सभ्यता, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ये बनास नदी के किनारे स्थित है। अगर दोस्तों मैं बात करूं यहाँ पर देखिए कांतली नदी के किनारे कौन सी सभ्यता स्थित है, तो कांतली नदी के किनारे दोस्तों हमारे नीम का थाना जिले में स्थित है गणेश्वर सभ्यता, ये दोस्तों कांतली नदी के किनारे भाई स्थित है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। अगर आपको आहड़ सभ्यता पूछ ले, आहड़ सभ्यता किस नदी के किनारे स्थित है, तो ये दोस्तों उदयपुर में बेड़च नदी के किनारे स्थित है, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर तो दोस्तों क्या हो जाएगा, उत्तर नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बालाथल सभ्यता बनास नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस लोक देवता का मंदिर लूणी नदी के किनारे स्थित है? पाबूजी, तेजाजी, मल्लीनाथ या दोस्तों हड़बूजी। देखिए दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जो लोक देवता मल्लीनाथ जी है इनका मंदिर दोस्तों लूणी नदी के किनारे स्थित है। कैसे? लूणी लूणी नदी दोस्तों पश्चिमी राजस्थान की सबसे मुख्य नदी है, इस बात का आपको मालूम होना चाहिए, है ना, सबसे मुख्य नदी है पश्चिमी राजस्थान की। और दोस्तों पश्चिमी राजस्थान में जो बाड़मेर आता है ना, बाड़मेर के तिलवाड़ा में, तिलवाड़ा में हमारे लोक देवता मल्लीनाथ जी का मुख्य मंदिर है, इस बात का दोस्तों आपको मालूम होगा, ठीक है। तो तिलवाड़ा बाड़मेर में मल्लीनाथ जी का मेला भी बढ़ता है, उनका मुख्य मंदिर भी स्थित है। तो दोस्तों लूणी नदी के किनारे इसका भाई मुख्य मंदिर स्थित है लोक देवता मल्लीनाथ जी को। देखिए दोस्तों मैं मल्लीनाथ जी की बात करूँ तो दोस्तों यहाँ पे नोट करना, मल्लीनाथ जी को कुंडा पंथ का परिणेता भी कहा जाता है, कुंडा पंथ का परिणेता भी दोस्तों इसको कहा जाता है लोक देवता मल्लीनाथ जी को, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों मैं बात करूं यहाँ पर आबू जी की, है ना, तो दोस्तों इसको ऊंटों का देवता कहा जाता है, ऊँटों का देवता कहा जाता है लोक देवता पाबू जी को। तेजाजी को बात करूं तो तेजाजी को देखिए दोस्तों, इसके रेवारी जाति के अनुयायी भी होते हैं भाई। रेबारी जाति के अनुयायी किस लोक देवता के होते हैं? तो लोक देवता पाबू जी के होते हैं, इस बात का आपको मालूम होना चाहिए। तेजाजी की बात करूँ तो दोस्तों तेजाजी को हम काला बाला का देवता कहते हैं, काला बाला का देवता भी दोस्तों कहते हैं तेजाजी को। और इसके अलावा तेजाजी को दोलिया वीर के नाम से भी दोस्तों जाना जाता है, दोलिया वीर के नाम से भी, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों बचे हड़बू जी, तो हड़बू जी दोस्तों हमारे जोधपुर के शासक राव जोधा के समकालीन लोक देवता रहे हैं हड़बू जी, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर सी दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, रागमाला किस चित्रकला शैली का प्रसिद्ध चित्र है? देवगढ़, नाथद्वारा, उदयपुर या दोस्तों चावंड। ये सभी के सभी दोस्तों मेवाड़ चित्रकला शैली की उपशैलियाँ। पहली बात तो आपको ये ध्यान में रखना है, मेवाड़ जो चित्रकला शैली है, चित्रकला शैली है इसकी दोस्तों उपशैलियाँ ये सभी, है ना, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा चावंड शैली। क्या हो जाएगा? उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चावंड शैली का प्रसिद्ध चित्र दोस्तों रागमाला है, इस बात का आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। और रागमाला जो चित्र है वो दोस्तों किसके द्वारा चित्रित किया गया था? तो मेवाड़ का एक दोस्तों प्रसिद्ध चित्रकार है जिसका नाम आता है निसारदीन, निसारदीन है ना, या दोस्तों इसको नसीरुद्दीन भी कहते हैं, नसीरुद्दीन भी दोस्तों इसको कहा जाता है। तो नसीरुद्दीन या निसारदीन के द्वारा दोस्तों रागमाला चित्र दोस्तों क्या किया गया था, चित्रित किया गया था। और दोस्तों किस शासक के समय चित्रित किया गया, तो यहाँ पे नोट करना, मेवाड़ के शासक दोस्तों अमर सिंह, अमर सिंह, अमर सिंह प्रथम के समय दोस्तों ये क्या किया गया था, चित्रित किया गया था। इस बात का दोस्तों आपको ध्यान रखना। और अमर सिंह प्रथम के शासनकाल को ही चावंड शैली का स्वर्ण काल कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है। यहाँ पर देखिए दोस्तों अक्सर एक क्वेश्चन और पूछा जाता है देवगढ़ चित्रकला शैली से संबंधित। दोस्तों मैं कुछ इंपॉर्टेंट आपको बातें बता देता हूँ, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन सीधा ये पूछा जाता है कि देवगढ़ चित्रकला शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय किसे दिया जाता है। कितना गजब का प्रश्न है। तो बताइए दोस्तों आप क्या करोगे। तो यहाँ पे नोट करना, एरिक डिक्सन को, एरिक डिक्सन डिक्सन को और दोस्तों फैयाज अली को, फैयाज अली को दोस्तों इसको प्रकाश में लाने का श्रेय दिया जाता है, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट है। एक मिनट भाई, यहाँ पर क्या हो गया, गड़बड़ हो गया। देखिए दोस्तों देवगढ़ चित्रकला शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय भाई किसे दिया जाता है, ये मैंने आपको दोस्तों गलत बता दिया भाई। एरिक डिक्सन और फेराज फैयाज अली नहीं होंगे ये तो दोस्तों किशनगढ़ चित्रकला शैली को, किशनगढ़ चित्रकला शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय किसे दिया जाता है, तब दोस्तों एरिक डिक्सन और आपको फैयाज अली करना है। देखिए दोस्तों गलती सबसे हो जाती है, लेकिन आपको बताता नहीं टाइम पर दोस्तों वो गलती मानी जाती है। मैं आपको दोस्तों तुरंत बता दिया, ठीक है। ये दोस्तों बताने में आपको कंफ्यूजन हो गया। यहाँ पर नोट करना, देवगढ़ चित्रकला शैली को दोस्तों प्रकाश में लाने का श्रेय किसे दिया जाता है, तो डॉक्टर श्रीधर अंधारे को, डॉक्टर श्रीधर अंधारे को दोस्तों, श्रीधर अंधारे को भाई क्या दिया जाता है? देवगढ़ चित्रकला शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय दिया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। और अगर आपको पूछ ले किशनगढ़ चित्रकला शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय किसे दिया जाता है, तब दोस्तों आपको करना है एरिक डिक्सन और फैयाज अली, डॉक्टर फैयाज अली, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना दोस्तों, मैं आपको गलती से भाई देवगढ़ चित्रकला शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय किसे बता दिया था? एरिक डिक्सन और फैयाज अली को। तो ये मैं दोस्तों खेद प्रकट करता हूं भाई, क्षमा चाहता हूं आपसे, गलती हो गई, ठीक है। लेकिन दोस्तों मैं आपको तुरंत बता दिया, ठीक है ना। तो दोस्तों मैं नहीं चाहता कि दोस्तों मेरे स्टूडेंट को किसी भी मामले में कोई भी तरफ से दोस्तों कंफ्यूजन रहे, ठीक है ना। बिल्कुल आपको दोस्तों ऑथेंटिक कंटेंट मिलता है। देखिए दोस्तों गलती किसी से भी हो सकती है ना। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या बोल रहा है। आगी बाण के संपादक कौन थे? आगी बाण दोस्तों समाचार पत्र था, इसके संपादक कौन थे? जय नारायण व्यास, हरिभाऊ उपाध्याय, राम नारायण चौधरी दोस्तों ऋषि दत्त मेहता। बताए दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। देखिए आगे बाण के दोस्तों संपादक थे हमारे जय नारायण व्यास। उत्तर नंबर दोस्तों एक बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जय नारायण व्यास के दोस्तों दो समाचार पत्र और थे इंपॉर्टेंट। एक का नाम आता है दोस्तों अखंड भारत, अखंड भारत, ठीक है। और एक का नाम आता है दोस्तों पीप समाचार पत्र। जो पीप दोस्तों एक, एक अंग्रेजी समाचार पत्र था, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, अंग्रेजी समाचार पत्र था दोस्तों पीप, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जो कहाँ से प्रकाशित होता था? दिल्ली से प्रकाशित होता था दोस्तों, इस बात का भी आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। अगर मैं बात करूँ दोस्तों यहाँ पर देखिए आगी बाण समाचार पत्र की, तो ये दोस्तों ब्यावर से प्रकाशित होता था, इस बात का दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए भाई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। अखंड भारत, अखंड भारत दोस्तों मुंबई से प्रकाशित होता था, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों मैं बात करूं यहाँ पर हरिभाऊ उपाध्याय की, तो हरिभाऊ उपाध्याय के एक फेमस समाचार पत्र है त्याग भूमि। त्याग भूमि किसका समाचार पत्र है? हरिभाऊ उपाध्याय का। इसके संपादक भाई यही थे त्याग भूमि, ठीक है। ऋषि दत्त मेहता की बात करूँ तो दोस्तों जो राजस्थान अखबार है ना, राजस्थान अखबार, अखबार दोस्तों इसके दोस्तों संपादक कौन थे? Rishi Dutt Mehta. Very very important, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखता हूं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कितना गजब का प्रश्न है भाई, क्या बोल रहा है? सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सम्मिलित करना है और दोस्तों सही उत्तर का चयन करना है, ठीक है। एक तरफ पर्यटन केंद्र दे रखे है और एक तरफ दोस्तों जिला दे रखे है। जसवंत थड़ा कहाँ स्थित है? ये हमारे जोधपुर में स्थित है। राजस्थान का क्या कहा जाता है इसे? ताजमहल कहा जाता है, ठीक है। लालगढ़ महल दोस्तों हमारा बीकानेर में स्थित है। फूल सागर महल दोस्तों ये कहाँ स्थित है? ये हमारे दोस्तों बूंदी जिले में स्थित है। और जगदीश जी का मंदिर दोस्तों हमारा कहाँ स्थित है? ये हमारा उदयपुर जिले में स्थित है। इसमें दोस्तों आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है जसवंत थड़ा की बात दोस्तों आपको कुछ शॉर्ट में डिटेल में दोस्तों हम बात कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए जसवंत थड़ा का निर्माण दोस्तों किसने करवाया था? तो जोधपुर के महाराजा सरदार सिंह ने करवाया था। सरदार सिंह ने करवाया था अपने पिता दोस्तों यहाँ पे नोट करना जसवंत सिंह द्वितीय की याद में, जसवंत सिंह द्वितीय की याद में दोस्तों इसका निर्माण करवाया था। गलती से जसवंत सिंह प्रथम मत कर देना, इसे राजस्थान का ताजमहल कहा जाता है, ठीक है। तो इतनी सी बात है दोस्तों, ध्यान रखना हमारे जसवंत थड़ा के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों जो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई क्वेश्चन नंबर पिचहत्तर, क्वेश्चन नंबर पिचहत्तर देखिए दोस्तों, राजस्थान की जलवायु के बारे में निम्नलिखित कथनों से कथनों को पढ़िए और दोस्तों सही कूट का चयन करना है हमें, ठीक है जी। देखिए पूर्व से पश्चिम की ओर और दक्षिण से उत्तर की ओर वर्षा की मात्रा घटती है। कहने का मतलब क्या है, ये तो हो गया हमारा राजस्थान, ठीक है जी, ये राजस्थान हो गया, ये हो गया दोस्तों उत्तर, ये हो गया दक्षिण, ये हो गया पश्चिम, ठीक है, और ये हो गया पूर्व। ये क्या बोल रहा है, पूर्व से पश्चिम की ओर, पूर्व से पश्चिम की ओर मतलब दोस्तों इस ओर की बात कर रहा है, पूर्व से पश्चिम की ओर और दक्षिण से उत्तर की ओर, इस ओर की बात कर रहा है, ठीक है, दक्षिण से उत्तर की ओर। अगर हम ऐसे जाते हैं तो वर्षा की मात्रा क्या होती है, घटती है। ये बात सही है क्या? बिल्कुल सही बात है, क्योंकि दोस्तों दक्षिणी राजस्थान में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है और पूर्वी राजस्थान में दोस्तों पश्चिमी राजस्थान की अपेक्षा वर्षा ज़्यादा होती है। तो दोस्तों वर्षा की मात्रा, अरे भाई पूर्व से पश्चिम की ओर आएंगे, जैसलमेर की तरफ आएंगे तो वर्षा बढ़ेगी, घटेगी, घटेगी ना। तो दोस्तों ये बात सही है। उत्तर नंबर दोस्तों एक तो कथन पहला तो सही है। आगे देखिए, रेत की अधिकता के कारण है दैनिक व वार्षिक तापांतर अधिक पाया जाता है। बिल्कुल सही बात है दोस्तों, ये बात भी बिल्कुल सही है। राजस्थान दोस्तों मरुस्थलीय प्रदेश है और दोस्तों यहाँ पे नोट करना कि रेत की अधिकता के कारण दैनिक तापांतर और वार्षिक तापांतर अधिक अधिक पाया जाता है। और दोस्तों किस जिले में पाया जाता है, अगर आपको ऐसा पूछ ले कि राजस्थान के किस जिले का दैनिक तापांतर और वार्षिक तापांतर दोस्तों सबसे अधिक होता है, तो यहाँ पे नोट करना जैसलमेर आएगा भाई, जैसलमेर का दैनिक तापांतर सर्वाधिक होता है, ठीक है। तो ये बात भी बिल्कुल सही है। आगे देखिए, ग्रीष्म ऋतु में या दोस्तों गर्मियों में उच्च दैनिक तापमान उनचास डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है, ये बात भी बिल्कुल सही है। तो तीनों कथन दोस्तों ये बिल्कुल सही है, रट लेना। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, एक दो तीनों सत्य हैं। उत्तर नंबर डी दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था दोस्तों ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर छिहत्तर भाई क्या बोल रहा है, यहाँ पे नोट करना क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, भीलों के वस्त्रों के संदर्भ में फेटा क्या है? फेटा क्या है भाई? पुरुषों द्वारा एक प्रकार का आभूषण, एक प्रकार का सिर का वस्त्र, एक प्रकार का बालकों का वस्त्र या दोस्तों ओढ़ने वाला मोटा लबादा। हमारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, कितना गजब का प्रश्न है बताइए दोस्तों। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर दोस्तों उत्तर नंबर बी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। ये दोस्तों सिर का एक प्रकार का वस्त्र होता है जिसे हम पगड़ी कहते हैं, ठीक है, फेटा पगड़ी को कहा जाता है, ठीक है। तो राजस्थान के जो भील पुरुष है वो दोस्तों उसको फेटा कहते हैं, जो पगड़ी बांधते हैं ना, राजस्थान की शान है पगड़ी, उसको दोस्तों फेटा कहा जाता है भील जनजाति में, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों कुछ मैं आपको इंपॉर्टेंट दोस्तों शब्दावली बता रहा हूँ भील जनजाति से संबंधित जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे नोट करना, अगर आपको पूछ ले डेपाड़ा किसे कहते हैं, ये डेपाड़ा है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो भील पुरुषों की दोस्तों जो तंग धोती होती, होती है ना, तंग धोती, उसको दोस्तों डेफाड़ा कहा जाता है, ठीक है। अगर आपको खोईतू पूछ ले, खोईतू क्या होता है भील पुरुषों में, तो खोईतू दोस्तों कमर पर बांधे जाने वाला एक प्रकार का वस्त्र होता है। कमर पर बांधे जाने वाला दोस्तों एक प्रकार का क्या होता है, वस्त्र होता है खोईतू, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। भील पुरुषों के कमर पर बांधे जाने वाला वस्त्र को क्या कहते हैं, खोईतू कहते हैं। अगर आपको कच्छाबू पूछ ले कि कच्छाबू क्या होता है, तो कच्छाबू दोस्तों यहाँ पे नोट करना, जो बीली महिलाएं होती है उनका दोस्तों घुटने तक का घाघरा होता है कच्छाबू, इस बात का दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए। तो भाई डेफाड़ा, खोईतू, कच्छाबू, फेटा, ये सब दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए, जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों भाई कितना गजब का प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर 77 देखिए क्या बोल रहा है, निम्नलिखित कथनों पर दोस्तों विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए लूणी बेसिन को गोड़वार प्रदेश के नाम से जाना जाता है। ये क्वेश्चन दोस्तों काफी बार एग्जाम में रिपीट हुआ है, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की फेवरेट लाइन है, ठीक है। जो लूणी बेसिन है उसको दोस्तों गोड़वार प्रदेश के नाम से जाना जाता है, ठीक है जी। आगे देखिए गिरवा जो दोस्तों स्थलाकृति है वो उदयपुर बेसिन की विशिष्ट आकृति है जो मेवाड़ प्रदेश में स्थित है। ये बात भी बिल्कुल सही है भाई। गिरवा कहाँ पर पाई जाती है, उदयपुर में। अगर आपको पूछ ले राजस्थान में बाखर कहाँ पाई जाती है, जो कटी पटी तीर डार वाली पहाड़ियाँ होती है, जो बाखर दोस्तों उसको बाखर कहते हैं, ये, ये दोस्तों हमारी सिरोही जिले में देखने को आपको मिलती है। तो गिरवा और बाखर दोस्तों अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, ध्यान रखना। गग्गर का मैदान दोस्तों चूरू जिले में स्थित है, ये बात गलत है। गग्गर का मैदान हमारे हनुमानगढ़ गंगानगर जिले में स्थित है, है ना, हनुमानगढ़ और गंगानगर जिले में दोस्तों स्थित है गग्गर का मैदान, चूरू जिले में नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर क्या हो जाएगा, इसमें सही कोड का चयन करा रहा है, तो दोस्तों एक और दो बिल्कुल सही हो जाएंगे, उत्तर नंबर दोस्तों बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों बात हो रही है सांसी जनजाति की। सांसी जनजाति है वो मुख्यतः राजस्थान के किस जिले में दोस्तों पाई जाती है, करौली, धौलपुर, अलवर या दोस्तों हमारे भरतपुर। तो बताइए दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। हमारा देखिए दोस्तों भरतपुर जिले में सांसी जनजाति मुख्यतः निवास करती है। अगर दोस्तों आपको पूछ ले कि सहरिया जनजाति राजस्थान में सहरिया जनजाति तो दोस्तों बारह जिले में पाई जाती है। बारह जिले की दो तहसीलें दोस्तों कौन कौन सी, किशनगंज और शाहाबाद नामक दो तहसीलों में दोस्तों सहरिया जनजाति मुख्यतः पाई जाती है। अगर आपको गरासिया पूछ ले राजस्थान में गरासिया जनजाति तो दोस्तों ये मुख्यतः सिरोही जिले में निवास करती है। सिरोही जिले में क्या करती है, निवास करती है गरासिया जनजाति। तो वेरी इंपॉर्टेंट है, भरतपुर जिले में पाई जाती है। उत्तर नंबर डी दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या बोला है, कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको दे रखा है भाई कोपेन का जलवायु वर्गीकरण। एक मिनट, क्या दे रखा है, कोपेन का जलवायु वर्गीकरण दे रखा है। और दोस्तों इस कोपेन के जलवायु वर्गीकरण को मैं दोस्तों आपको अच्छे से समझाने वाला हूं। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर तो दोस्तों बताइए क्या हो जाएगा। देखिए ए डब्ल्यू है ना, ए डब्ल्यू जलवायु वर्गीकरण कोपेन के अनुसार, उसमें दोस्तों दक्षिणी राजस्थान आता है, दक्षिणी राजस्थान आता है, दक्षिणी राजस्थान के दोस्तों जिले आते हैं, इस बात का ध्यान रखना ए डब्ल्यू प्रकार के जलवायु वर्गीकरण में, ठीक है। यहाँ पर देखिए दोस्तों कोपेन के कोपेन का जलवायु वर्गीकरण है, जलवायु वर्गीकरण है दोस्तों, इस बात का आपको मालूम होना चाहिए। और कोपेन ने जलवायु वर्गीकरण का आधार किसे माना है? तो दोस्तों यहाँ पे नोट करना, कोपेन ने दोस्तों जलवायु वर्गीकरण का आधार किसे माना है बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वनस्पति को माना है, वनस्पति को कोपेन ने अपना जलवायु वर्गीकरण का आधार माना है। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग दोस्तों चार भागों में जलवायु वर्गीकरण किया है, A W, B S H W, B W H W दोस्तों सी डब्ल्यू जी, ठीक है। इसमें दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर तो एक बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसमें दक्षिणी राजस्थान के जिले आते हैं ए डब्ल्यू में। कौन कौन से जिले आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे नोट करना, ए डब्ल्यू में दोस्तों जिले आते हैं हमारे, ए डब्ल्यू में जिले आते हैं बांसवाड़ा, बांसवाड़ा, ये नोट कर लेना दोस्तों, एग्जाम के पॉइंट ऑफ से बड़े इंपॉर्टेंट है। बांसवाड़ा, डूंगरपुर, इसके अलावा दोस्तों चित्तौड़गढ़, चित्तौड़गढ़, इसके अलावा यहाँ पे नोट करना दोस्तों उदयपुर आ गया हमारा, उदयपुर आ गया, प्रतापगढ़ आ गया, है ना, प्रतापगढ़ आ गया, और दोस्तों कोटा और झालावाड़, कोटा और झालावाड़, ये दोनों जिले दोस्तों ए डब्ल्यू प्रकार की जलवायु के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, very important. B S H W प्रकार की जलवायु में दोस्तों बाड़मेर और जालोर आते हैं, है ना। और इसमें देखिए दोस्तों अगर आपको पूछ ले तो कि अरावली का कौन सा क्षेत्र आता है इसमें, अगर आपको जैसे इसमें पूछ रखा है ना कि सी डब्ल्यू जी में अरावली का दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र आता है, बात तो बिल्कुल सही है, लेकिन अगर आपको ऐसा पूछ ले कि बी एस एच डब्ल्यू में अरावली का कौन सा क्षेत्र आता है, तब दोस्तों आप क्या करोगे, तो यहाँ पे नोट करना, इस क्षेत्र में दोस्तों अरावली का, अरावली का दोस्तों पश्चिमी क्षेत्र आता है, अरावली का पश्चिमी क्षेत्र आता है, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना है ना। जिसमें दोस्तों कौन कौन से जिले आते हैं यहाँ पे नोट करना, अरावली के पश्चिमी क्षेत्र में हमारे बाड़मेर, जालोर, इसके अलावा दोस्तों जोधपुर, नागौर, पाली, सीकर, ये सभी जिले दोस्तों किसमें आते हैं, B W sorry B S H W में आते हैं, ठीक है। बात कर रहा हूं मैं दोस्तों यहाँ पे देखिए बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू में, इसमें दोस्तों हमारे पश्चिमी राजस्थान के जिले आते हैं, है ना। इसमें कौन सा राजस्थान आता है, पश्चिमी राजस्थान। मैंने आपको कितनी बार बता दिया कि कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू प्रकार की जलवायु वर्गीकरण में राजस्थान के टोटल पांच जिले आते हैं, और उसका ट्री का दोस्तों मैंने आपको काफी बार बता चुका हूँ। High J C B, Hanumangarh, Ganganagar, Jaisalmer, Churu और बीकानेर, ये सभी पांच जिले दोस्तों बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू में आते हैं। ये पांच ही जिले हैं दोस्तों, इसको रट लेना भाई, ठीक है। सी डब्ल्यू जी में दोस्तों अरावली के दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र आता है। सी डब्ल्यू जी में क्या आता है, अरावली का दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र। जिले कौन कौन से आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे नोट करना, हमारा जयपुर हो गया, जो जयपुर जिला दोस्तों सी डब्ल्यू जी में आता है। इसके अलावा अजमेर हो गया, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों सवाई माधोपुर हो गया, सवाई माधोपुर, ठीक है। इसके अलावा हमारा दौसा हो गया, और दौसा के अलावा दोस्तों जो मत्स्य संघ है ना, मत्स्य संघ जिसमें चार जिले आते हैं, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, ये हो गया। ये सभी जिले दोस्तों किसमें आते हैं भाई, सी डब्ल्यू जी में आते हैं। Very very important. I hope दोस्तों आज के आज आज के बाद दोस्तों आपका कभी कोपेन से संबंधित दोस्तों कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, उत्तर नंबर दोस्तों एक बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा।
एक मिनट भाई, यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 80 की, कितना गजब का प्रश्न है दोस्तों। यहाँ पर देखिए, गोवंश की कौन सी नस्ल मालानी भी कहलाती है? पशु परिचर के लिए रामबाण क्वेश्चन है। कांकरेज, राठी, थार पाकर या दोस्तों गिर। बताइए दोस्तों कितना गजब का प्रश्न भाई, कमेंट करके जरूर बताना इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। ठीक है हमारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर मैं बता देता हूँ क्या होगा। देखिए हमारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जो थार पाकर दोस्तों जो नस्ल है ना उसको मालानी नस्ल कहते हैं। ठीक है, क्या कौन सी नस्ल कहते हैं? मालानी नस्ल कहते हैं। उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर आपको पूछ ले कि ये चारों नस्लें कहाँ कहाँ पाई जाती है राजस्थान में, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में दोस्तों काफ़ी बार पूछा गया है। तो दोस्तों ध्यान रखना, राजस्थान में सर्वाधिक दूध देने वाली गाय कौन सी है? थार पाकर है। इस बात का दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए। राठी गाय को दोस्तों क्या कहते हैं? राजस्थान की कामधेनु कहते हैं। ठीक है, इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर आपको पूछ ले राजस्थान में कौन कौन सी नस्लें पाई जाती है, तो दो राठी कहाँ पाई जाती है? राठी गाय, तो नोट करना है उत्तर पश्चिमी राजस्थान में पाई जाती है राठी गाय। ठीक है, मुख्यतः दोस्तों हमारे गंगानगर बीकानेर वाले क्षेत्र में पाई जाती है राठी गाय। ठीक है, इसके अलावा देखिए अगर थार पार्कर की बात करूँ तो थार पार्कर मुख्यतः दोस्तों हमारे बाड़मेर जैसलमेर में पाई जाती है, बाड़मेर जैसलमेर में पाई जाती है मुख्यतः पश्चिमी राजस्थान में। ठीक है, कांकरेज की दोस्तों अगर मैं बात करूँ तो कांकरेज नस्ल है वो दोस्तों दक्षिणी पश्चिमी राजस्थान में पाई जाती है, दक्षिणी पश्चिमी राजस्थान में मुख्यतः दोस्तों जालोर जिले में पाई जाती है, जालोर जिले में। ठीक है, और दोस्तों मैं बात करूँ गिर की, तो ये दोस्तों मुख्यतः हमारी अजमेर जिले में पाई जाती है। गिर की इसको रेंडियो या दोस्तों रेंडा के नाम से जाना जाता है, अजमेरा के नाम से भी दोस्तों इसी को जाना जाता है। और दोस्तों गिर जो नस्ल है ना ये दोस्तों हमारे दक्षिणी पूर्वी मध्य राजस्थान में पाई जाती है, मध्य राजस्थान में दक्षिणी पूर्वी मध्य राजस्थान में गिर नस्ल पाई जाती है। ये एग्जाम में क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया है, इस बात का ध्यान रखना। मैं जो बताता हूँ हर बात दोस्तों एग्जाम में पूछी गई, अपने नोटबुक में दोस्तों नोट कर लेना, ये बात दिमाग में छाप लेना भाई। ठीक है, तो हमारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर नंबर दोस्तों सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और अगर दोस्तों आपको देश की प्रमुख देसी नस्लों से संबंधित जो पशु परिसर का पार्ट बी है, इससे संबंधित दोस्तों अगर गायों की सभी नस्लों का एमसीक्यू दोस्तों देखना है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, कमेंट करके दोस्तों जरूर बताना क्लास कैसी लगी। ठीक है, जाकर देखना दोस्तों, मैंने सभी नस्लें आपकी कंप्लीट करवा रखी है। आगे देखिए दोस्तों हमारा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। आनंदपुरा बूकिया और तिमारन माता प्रसिद्ध है कौन से खनिजों के लिए? यूरेनियम के लिए, सीसा जस्ता की खानों के लिए, सोने के लिए है दोस्तों एस्बेस्टोस के लिए। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ये दोस्तों स्वर्ण निक्षेप हेतु प्रसिद्ध है सोने के लिए। सोने की खाने आनंदपुरा बूकिया, तिमारन माता। इसके अलावा दोस्तों आनंदपुरा जग सॉरी जगपुरा, जगपुरा भी कहते हैं इसको, जगपुरा, जगपुरा बूकिया, जगपुरा भूखिया भी आता है और आनंदपुरा भूखिया भी दोस्तों आपको लिखा हुआ मिलेगा काफ़ी जगह, ठीक है। तो दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों एक सोने की खाने कहाँ स्थित है? ये दोनों सोने खाने दोस्तों बांसवाड़ा जिले में स्थित है, राजस्थान के बांसवाड़ा जिले में स्थित है, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों यूरेनियम के खान दोस्तों हमारे सीकर के खंडेला में मिलते हैं यूरेनियम, ठीक है। इसके अलावा शीशे जस्ते की सबसे बड़ी खान की बात करूँ तो दोस्तों उदयपुर में इसकी खान है जावर, शीशे जस्ते की सबसे बड़ी खान है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 82 क्या बोला है, कोटा बूंदी झालावाड़ में कौन सी मृदा पाई जाती है? लाल पीली मृदा, मरुस्थलीय मृदा, लाल काली मृदा या दोस्तों मध्यम काली मृदा। हमेशा ध्यान रखना हाड़ौती प्रदेश में मध्यम काली मृदा पाई जाती है। उत्तर नंबर दोस्तों डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। Very very important. Next question देखिए दोस्तों क्या होगा। अगर आपको पूछ ले जाजम और दोस्तों आजम प्रिंट राजस्थान के किस जिले का प्रसिद्ध हस्तशिल्प है? उदयपुर, चित्तौड़गढ़, अलवर या दोस्तों जयपुर। तो जाजम आजम प्रिंट दोस्तों कहाँ की प्रसिद्ध है? ये हमारे उदयपुर की प्रसिद्ध है। उत्तर नंबर दोस्तों बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगर आपको पूछ ले कि दोस्तों दाबू प्रिंट कहाँ की प्रसिद्ध है, तो ये भी हमारे चित्तौड़गढ़ की प्रसिद्ध है। चित्तौड़गढ़ में एक गाँव है अकोला या आकोला दोस्तों, यहाँ की प्रसिद्ध है दाबू प्रिंट है ना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आपको पूछ ले दोस्तों अजरक प्रिंट कहाँ की प्रसिद्ध है, अजरक प्रिंट दोस्तों इसको मलीर प्रिंट भी कहते हैं, ये कहाँ की प्रसिद्ध है? ये दोस्तों बाड़मेर की प्रसिद्ध है, बाड़मेर की प्रसिद्ध है। तो भाई जैसा क्वेश्चन मुझे वैसा आपको आंसर करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों जनगणना की बात हो रही है। 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के निम्न में से किस जिले में जीरो से छह वर्ष के आयु वर्ग में न्यूनतम लिंगानुपात कितना था? मतलब बात कर रहा है दोस्तों ये बाल लिंगानुपात की, बाल लिंगानुपात की दोस्तों यहाँ पर बात हो रही है, इस बात का ध्यान रखना। तो दोस्तों ये न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला पूछ रहा है, सबसे न्यूनतम बाल लिंगानुपात वाला जिला पूछ रहा है कौन सा है? झुंझुनू, बांसवाड़ा, डूंगरपुर या दोस्तों हमारा प्रतापगढ़। बताइए दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। देखिए दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा उत्तर नंबर दोस्तों एक बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सबसे न्यूनतम बाल लिंगानुपात या दोस्तों कहाँ पर पाया जाता है, तो ये दोस्तों पाया जाता है हमारा झुंझुनू में। और दोस्तों कितना है तो यहाँ पे नोट करना आठ सौ सैंतीस दोस्तों इसका क्या है बाल लिंगानुपात है, ठीक है, झुंझुनू का, ठीक है। अगर आपको पूछ ले दोस्तों सर्वाधिक सर्वाधिक बाल लिंगानुपात वाला जिला या दोस्तों ऐसे पूछ ले जीरो से छह वर्ष के आयु वर्ग में सर्वाधिक है ना लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है, तो दोस्तों आपको करना है बांसवाड़ा। कौन सा करना है? बांसवाड़ा। इस बांसवाड़ा का बाल लिंगानुपात सर्वाधिक और कितना है दोस्तों एग्जाम में पूछा जाता है तो नौ सौ चौंतीस दोस्तों बांसवाड़ा का सर्वाधिक बाल लिंगानुपात है, ठीक है। और अगर आपको पूछ ले दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन कि सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है राजस्थान में, तब दोस्तों आपको डूंगरपुर करना है। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला राजस्थान में कौन सा है, तो डूंगरपुर करना है। डूंगरपुर का लिंगानुपात कितना है? नौ में, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अगर आपको न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला पूछ ले राजस्थान में तब दोस्तों आपको धौलपुर करना है, धौलपुर करना है, ठीक है। और दोस्तों राजस्थान का टोटल लिंगानुपात कितना है? तो भाई 928, ये राजस्थान का टोटल लिंगानुपात है। ये सभी क्वेश्चन दोस्तों ध्यान रखना। उत्तर नंबर दोस्तों हमारे इस, इस क्वेश्चन का एक बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों क्या बोल रहा है, राजस्थान के किस जिले में ब्लैक पोट्री है ना, काली पोट्री, ब्लैक पोट्री फूलदानों, प्लेटों और मटकों के लिए प्रसिद्ध है? अलवर, जैसलमेर, कोटा या दोस्तों हमारा बीकानेर। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? देखिए ब्लैक पोट्री कहाँ की प्रसिद्ध है? कोटा की प्रसिद्ध है। राजस्थान में दो जिले की फेमस है, एक तो कोटा की, ठीक है, वो एक फेमस है दोस्तों सवाई माधोपुर की, सवाई माधोपुर की मुख्यतः कोटा की है, लेकिन दोस्तों सवाई माधोपुर की भी ब्लैक पोट्री फेमस है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। आपको कोटा ही लिखा हुआ मिलेगा, लेकिन दोस्तों एग्जाम में एक बार सवाई माधोपुर भी पूछा गया है, ठीक है। एक बार तो दोस्तों कोटा ऑप्शन में था ही नहीं, सवाई माधोपुर था, तो सवाई माधोपुर करना है आपको अगर कोटा ऑप्शन में नहीं हो तो। अगर दोनों ऑप्शन में हो तो दोस्तों ध्यान रखना कोटा प्लस सवाई माधोपुर करना है, ठीक है। Very very important. Next question देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों कितना गजब का प्रश्न है, क्या बोल रहा है, तेंदुए संरक्षण के लिए पायलट प्रोजेक्ट में शामिल दोस्तों हमारा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा नहीं है, है ना, कौन सा वन्य जीव अभ्यारण्य नहीं है? जयसमंद अभ्यारण्य, कुंभलगढ़ अभ्यारण्य या दोस्तों झालाना आमागढ़ रिजर्व या दोस्तों मनसा माता संरक्षण रिजर्व। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, देखिए पायलट प्रोजेक्ट में जो किसके लिए चलाया गया है, तेंदुए संरक्षण के लिए। दो क्वेश्चन बन गए, पायलट प्रोजेक्ट का संबंध किससे है? तेंदुए संरक्षण से। दोस्तों ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। इसके अलावा इसमें शामिल कौन कौन से वन्य जीव अभ्यारण्य है? तो जयसमंद भी है, कुंभलगढ़ भी है और दोस्तों झालाना आमागढ़ रिजर्व संरक्षण भी है। दोस्तों इस बात का ध्यान रखना, हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये दोस्तों इसमें शामिल नहीं है। और दोस्तों कुंभलगढ़ अभ्यारण्य दोस्तों यहाँ पे नोट नोट करना, अरावली टोडगढ़ अभ्यारण्य अरावली पहाड़ियों का फैलाव अजमेर से उदयपुर तक फैला हुआ है, इस बात को दोस्तों नोट कर लेना। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों 92, एक मिनट रुकिए, ये छियासी सत्तासी का क्वेश्चन देखना में है ना, ये रहा। यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या बोल रहा है दोस्तों हमारा क्वेश्चन, निम्नलिखित को मिलाइए। देखिए एक तरफ परियोजना दे रखा है, एक तरफ उनका स्थान दे रखा है। सिद्धमुख नहर परियोजना से दोस्तों कौन कौन से जिले लाभान्वित होते हैं? तो भाई इससे हनुमानगढ़ और चूरू जिले दोस्तों लाभान्वित होते हैं, हनुमानगढ़ और चूरू, ठीक है जी। नर्मदा से इससे दोस्तों दो जिले लाभान्वित होते हैं राजस्थान के, जालोर और बाड़मेर, जालोर और दोस्तों बाड़मेर, ठीक है। और जवाई से, जवाई से दोस्तों हमारा जवाई बांध पाली जिले में स्थित है, राजस्थान का अमृत सरोवर कहा जाता है, है ना, सॉरी मारवाड़ का अमृत सरोवर किसे कहते हैं? जवाई बांध को। जाखम से दोस्तों हमारा प्रतापगढ़ जिला आ जाएगा, प्रतापगढ़। तो इस प्रकार आप दोस्तों इसको सम्मिलित कर लेना। बड़ा दोस्तों इजी प्रश्न था, दिखने में दोस्तों आपको कठिन दिख रहा होगा, पता नहीं क्या ही क्वेश्चन है, लेकिन दोस्तों आपको घबराना नहीं है, एग्जाम में क्वेश्चन को ऐसे ही सोल्व करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर अट्ठारह सॉरी अट्ठासी क्या बोल रहा है, राजस्थान के पहले मेगा फूड पार्क के संबंध में दोस्तों विचार करना है। इसका उद्घाटन केंद्रीय प्रसंस्करण उद्योग के मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने दोस्तों किया था, बिल्कुल सही बात है। इसे mega smart mega food park के नाम से जाना जाता है, नो, इसे दोस्तों ग्रीन टेक, इसे green tech mega food park के नाम से भी जाना जाता है, इस बात का ध्यान रखना। और ये रूपनगढ़ अजमेर में स्थित है, ये बात बिल्कुल सही है। तो दोस्तों मैं आपको बात कर रहा हूँ राजस्थान के पहले मेगा फूड पार्क की, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये कहाँ पर स्थित है? रूपनगढ़ अजमेर में स्थित है। और दोस्तों इसे green tech mega food park के नाम से जाना जाता है। इसका उद्घाटन किसने किया था? हरसिमरत कौर बादल ने किया था, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो दोस्तों इसमें कौन कौन से क्वेश्चन सही है? एक और दोस्तों तीन कथन बिल्कुल सही है, एक और तीन दोस्तों यहाँ पर हमारे इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। इसके अलावा देखिए दोस्तों कुछ मैं आपको इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ। ये तो हो गई हमारी मेगा फूड पार्क की बात। अगर आपको पूछे दोस्तों रिको द्वारा, भाई रिको द्वारा दोस्तों स्थापित फूड पार्क कौन कौन से हैं? एग्रो फूड पार्क तो चार दोस्तों एग्रो फूड पार्क दोस्तों क्या किए गए, विकसित किए गए हैं रिको द्वारा, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। एग्रो फूड पार्क तो चार कौन कौन से हैं? एक तो दोस्तों बोरनाडा जोधपुर में है, बोरनाडा जोधपुर में जो दोस्तों क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग सबसे बड़ा एग्रो फूड पार्क है, इस बात का ध्यान रखना, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। दूसरा है दोस्तों हमारा अलवर में, तीसरा है दोस्तों हमारा उद्योग विहार जो दोस्तों श्री गंगानगर में पड़ता है, उद्योग विहार, उद्योग विहार, ठीक है, एक मिनट, उद्योग विहार, ठीक है। और चौथा है दोस्तों हमारा ये श्री गंगानगर में पड़ता है, चौथा कोटा में रानपुर, रानपुर प्रथम के नाम से ये कोटा में है, ठीक है। तो दोस्तों ये पड़ गया हमारा गंगानगर में, गंगानगर में ये पड़ गया अलवर में, अलवर में दोस्तों M M E M S A है शायद, एम एस ए है दोस्तों, एम ई एस है, ऐसे कुछ है अलवर में। तो दोस्तों एक अलवर में है, बोरनाडा में है, उद्योग विहार है रानपुर प्रथम कोटा में, इस बात का ध्यान रखना। अलवर, अलवर वाले को दोस्तों मेरे को उसका नाम कंफर्म मालूम नहीं है क्या है, लेकिन दोस्तों या तो एम एस ए है या दोस्तों एम एस ई है दोस्तों, ऐसे कुछ है, ठीक है ना। तो चार दोस्तों एग्रो फूड पार्क है रिको द्वारा विकसित किए गए, जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, इनका भी दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर नवासी क्या बोल रहा है, पटेलिया, लालर और मूमल बिचियो ये सब क्या है? पटेलिया, लालर, मूमल और बिचियो ये क्या है? क्वेश्चन काफी बार रिपीट हो चुका है, क्वेश्चन पटवारी एग्जाम में भी पूछा गया था। राजस्थानी आभूषण है, राजस्थानी लोकगीत है, राजस्थानी लोकवाद्य यंत्र है, राजस्थानी लोक नाट्य। कितना गजब का प्रश्न है हमारे दोस्तों। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या हो जाएगा? उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एक मिनट, एक मिनट, उत्तर नंबर सॉरी दोस्तों, हाँ बिल्कुल सही बात है, उत्तर नंबर सी दोस्तों बिल्कुल करेक्ट रहेगा। ये राजस्थानी लोक वाद्य यंत्रों के दोस्तों क्या है प्रकार है, पटेला, लालर, मूमल और बिछियो, ठीक है। उत्तर नंबर सी दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा हमारे इस क्वेश्चन का आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों क्या होगा। एक मिनट यार, इसमें थोड़ा सा भाई कंफ्यूजन है मेरे को अभी भी। ये बिल्कुल सही बात है दोस्तों, ये राजस्थान के लोक वाद्य यंत्र नहीं है भाई, ये दोस्तों राजस्थान की प्रमुख क्या है, लोकगीत है। तभी मैं देख रहा हूँ दोस्तों ये पटेला, लालर, मूमल और बिछियो, ये दोस्तों राजस्थान के लोक वाद्य यंत्र नहीं है। मैंने दोस्तों आपको गलती से बता दिया, तभी मेरे को दोस्तों अंदर से लग रहा था कि हम कुछ गलत बता रहे हैं स्टूडेंट को, है ना। ये दोस्तों राजस्थानी क्या है, लोकगीत है, और दोस्तों मूमल जैसलमेर का प्रसिद्ध लोकगीत है, इस बात का दोस्तों आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो भाई उत्तर नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सॉरी दोस्तों इसके लिए। आगे देखिए दोस्तों क्या बोल रहा है यहाँ पे नोट करना, कर्नल जेम्स टोड ने किस युद्ध को मेवाड़ का मैराथन दोस्तों कहा था? मेवाड़ का मैराथन की बात हो रही है, हल्दीघाटी, कुंभलगढ़, दिवेर या दोस्तों गोगुंदा के युद्ध को। हमारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? देखिए दोस्तों कर्नल जेम्स टोड ने मेवाड़ का मैराथन कहा था हमारे दिवेर के युद्ध को दोस्तों, जो अक्टूबर उन्नीस सौ सॉरी पंद्रह सौ बयासी में लड़ा गया था। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर दोस्तों सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर आपको पूछ ले हल्दी घाटी के युद्ध को कर्नल जेम्स टोड ने क्या कहा था, तो मेवाड़ की थर्मोपली कहा था। मेवाड़ की थर्मोपली हल्दी घाटी के युद्ध, हल्दी घाटी के युद्ध को कर्नल जेम्स टोड ने कहा था, है ना। अगर आपको पूछ ले हल्दी घाटी के युद्ध को दोस्तों खमनोर का युद्ध किसने कहा था, खमनोर का युद्ध दोस्तों किसने कहा था, तब दोस्तों आपको क्या करना है बताइए। खमनोर का युद्ध दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ खमनोर के युद्ध की, तो खमनोर का युद्ध कहा था अबुल फजल ने, अबुल फजल ने दोस्तों इसको खमनोर का युद्ध कहा था। अगर गोगुंदा का युद्ध पूछ लेना, गोगुंदा का युद्ध, हल्दी घाटी के युद्ध को गोगुंदा का युद्ध किसने कहा था, तो दोस्तों बदायूनी ने कहा था। ये तो तीनों क्वेश्चन दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है। हल्दी घाटी के युद्ध को मेवाड़ की थर्मोपली कर्नल जेम्स टोड ने कहा था, खमनोर का युद्ध अबुल फजल ने कहा था, गोगुंदा का युद्ध बदायूं ने कहा था, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट, उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मेवाड़ का मैराथन दिवेर के युद्ध को कहा था। आगे देखिए दोस्तों, सम्राट अकबर ने किस संत को फतेहपुर सीकरी में आमंत्रित किया था? हरिदास, दादू दयाल जी, रज्जब जी और दोस्तों नामदेव जी। तो मैंने आपको कितनी बार क्वेश्चन बता दिया कि संत दादू दयाल जी को दोस्तों अकबर ने फतेहपुर सीकरी में दोस्तों इसकी मुलाकात या भेंट हुई थी पहली बार, तो उत्तर नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। संत दादू दयाल जी की बात करूँ तो दोस्तों इसको राजस्थान का कबीर कहा जाता है, राजस्थान का क्या कहा जाता है, कबीर कहा जाता है, इस बात का ध्यान रखना। दूसरी बात दोस्तों यहाँ पे नोट करना, संत दादू दयाल जी के दोस्तों जो शिष्य है ना, शिष्य है उनको दोस्तों क्या कहा जाता है, बावन स्तंभ कहा जाता है, बावन स्तंभ कहा जाता है। इसकी मुख्य पीठ कहाँ स्थित है दादूपंथी संप्रदाय की? तो दोस्तों जयपुर के नरेना में, या दोस्तों जयपुर के नारायणा में दोस्तों इसको यह भी बोलते हैं। यहाँ पर दोस्तों इसकी मुख्य पीठ स्थित है। राजस्थान में टोटल दादू संप्रदाय की छह शाखाएं स्थित है, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना। छह शाखाएं कौन कौन सी है? तो दोस्तों यहाँ पे नान नाम याद रखना, एग्जाम में काफी बार पूछा जाता है। खाकी, खालसा, इसके अलावा नागा, नागा चौथी है, चौथी कौन सी है? विरक्त, पांचवी कौन सी है दोस्तों? निहंग, और दोस्तों छठी है हमारी उत्तरादे, उत्तरादे। ये दोस्तों छह शाखाएं हैं हमारी जादू संप्रदाय की, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना भाई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़ा ही गजब का प्रश्न है। क्या बोला है यहाँ पे नोट करना, आमेर के जयसिंह फर्स्ट को मिर्जा राजा की उपाधि किसने दी थी? जो मिर्जा राजा है ना, मिर्जा राजा जयसिंह, इसको दोस्तों जयसिंह फर्स्ट के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो इसको ये मिर्जा राजा की उपाधि किसने दी थी? जहांगीर, अकबर, शाहजहां या दोस्तों औरंगजेब ने। तो इसको दोस्तों मिर्जा राजा की उपाधि दी थी हमारी शाहजहां ने। उत्तर नंबर दोस्तों सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर आपको पूछ ले दोस्तों यहाँ पे नोट करना, अकबर ने मानसिंह को कौन सी उपाधि दी थी? मान सिंह को कौन सी उपाधि दी थी? अगर आपको क्वेश्चन ये पूछ ले तो अकबर ने मान सिंह को फरजंद राजा की उपाधि दी थी। फरजंद की उपाधि किसने दी थी? अकबर ने मान सिंह प्रथम को दी थी, इस बात का ध्यान रखना। और इसी अकबर ने इसके बाप दोस्तों भारमल को, भारमल को दोस्तों किसकी उपाधि दी थी? तो दोस्तों अमीर उल उमरा की उपाधि दी थी। अमीर उल उमरा की उपाधि दोस्तों अगर आपको पूछ ले यहाँ पे नोट करना किसे दी गई थी, तो दोस्तों अकबर के द्वारा भारमल को दी गई थी, ठीक है। इस औरंगजेब ने दोस्तों जो सवाई जयसिंह है ना, सवाई जयसिंह जिसने जयपुर की स्थापना की थी, सवाई जयसिंह, इसको दोस्तों सवाई की उपाधि किसने दी थी? तो इस औरंगजेब ने दी थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? उत्तर नंबर दोस्तों सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों पूछ रहा है लसाड़िया का फटार दोस्तों कहाँ स्थित है? उदयपुर में, राजसमंद में, झालावाड़ में दोस्तों, बांसवाड़ा में। मैंने आपको कितनी बार बता दिया। लसाड़िया का फटार दोस्तों जयसमंद झील के पूर्वी किनारे पर स्थित है उदयपुर में। जयसमंद झील के दोस्तों नोट करना, राजस्थान की सबसे मीठी झील है ना जयसमंद, इसके पूर्वी किनारे पर दोस्तों स्थित है लसाड़िया का फटार। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि जयसमंद झील के पूर्वी किनारे पर स्थित कौन सा फटार स्थित है? लसाड़िया का फटार। इसको इस प्रकार भी एग्जामिनर दोस्तों पूछा गया है एक क्वेश्चन, तो ध्यान रखना ये उदयपुर में स्थित है। इसके अलावा देखिए राजस्थान का सबसे ऊंचा फटार पूछे तो दोस्तों आपको करना है उड़िया का फटार। उड़िया का फटार दोस्तों जो ये कहाँ पर स्थित है? ये सिरोही जिले में स्थित है दोस्तों, ठीक है ना। इसे राजस्थान का इंसेल बर्ग भी कहते हैं, इंसेल बर्ग भी कहते हैं राजस्थान का उड़िया के फटार को, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर आपको पूछ ले मेसा का फटार कहाँ स्थित है, तो मेसा का फटार दोस्तों चित्तौड़गढ़ के स्थित है, चित्तौड़गढ़ में, जिस पर दोस्तों चित्तौड़गढ़ का किला बना हुआ है मेसा के फटार पर, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। इसके अलावा देखें दोस्तों अगर आपको पूछ ले बोराट का फटार, बोराट का पठार दोस्तों किसे कहा जाता है? बोराट का पठार तो दोस्तों कुंभलगढ़ से गोगुंदा के मध्य का जो पठारी क्षेत्र है उसको बोराट का पठार कहा जाता है। ऊपर माल का पठार पूछ ले, ऊपर माल का पठार किसे कहा जाता है? तो यहाँ पे नोट करना, भैंस रोड गढ़ से लेकर, भैंस रोड गढ़ से लेकर दोस्तों जो चित्तौड़गढ़ में पड़ता है वहां से लेकर बिजोलिया तक के पठारी, बिजोलिया तक के पठारी क्षेत्र को दोस्तों क्या कहा जाता है? ऊपर माल का पठार कहा जाता है। I hope दोस्तों आपका एकदम पूरा कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा।
यहाँ पर देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 94 क्या बोला है, जयपुर मेट्रो रेल की व्यावसायिक सेवाओं की शुरुआत दोस्तों कब हुई थी? कॉमर्शियल सेवाओं की 2011, 2013, 2015 दोस्तों 2010। तो उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा 2015। ये क्वेश्चन में एग्जाम में काफी बार रिपीट हुआ है भाई, नोट कर लेना, परिवहन से संबंधित दोस्तों ये क्वेश्चन है। आगे देखिए दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई क्वेश्चन नंबर नाइन्टी बड़ा ही गजब का प्रश्न है, बहुत शानदार प्रश्न है। महान सीमा भ्रंश दोस्तों इसको कहते हैं great boundary fault, great boundary great boundary fault भी कहा जाता है इसको, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। ये राजस्थान के किस भाग में देखने को मिलता है? दक्षिणी पूर्वी में, दक्षिणी पश्चिमी में, उत्तरी पूर्वी में दोस्तों उत्तर पश्चिमी में। राजस्थान के टोटल दोस्तों छह जिलों में ये देखने को मिलता है और दोस्तों राजस्थान की मुख्यतः दक्षिणी पूर्वी भाग में देखने को मिलता है। उत्तर नंबर एक बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, grand great boundary fault, very very important है, ठीक है। इसको एक बार मैं आपको इंग्लिश में दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए दोस्तों ग्रेट बाउंड्री फॉल्ट ये राजस्थान के साउथ ईस्टर्न में देखने को मिलता है, दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र में, ठीक है। अब देखिए दोस्तों ये राजस्थान के छह जिलों में देखने को मिलता है। अभी मैंने आपको बताया वो छह जिले कौन कौन से हैं, तो दोस्तों यहाँ पे नोट करना दोस्तों वो छह जिले कौन कौन से हैं। एक तो है बूंदी, बूंदी और सवाई माधोपुर, सवाई माधोपुर में देखने को ये मिलता है, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों चित्तौड़गढ़ में देखने को मिलता है, चित्तौड़गढ़ में भी देखने को मिलता है। इसके अलावा कोटा में देखने को मिलता है और धौलपुर और करौली में भी देखने को मिलता है। धौलपुर और करौली से होकर दोस्तों ये गुजरता है, इस बात का ध्यान रखना। राजस्थान के छह जिलों से होकर गुजरता है, बूंदी, सवाई माधोपुर, चित्तौड़गढ़, कोटा, धौलपुर, करौली। इनको रट लेना दोस्तों, मैं गारंटी के साथ बता रहा हूँ, हूबहू दोस्तों एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है ना। तो छह जिले हैं टोटल जिनसे महान सीमा भ्रंश गुजरता है राजस्थान में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या बोला है, वित्तीय संस्था राजस्थान के हस्तशिल्पों के लिए विकास के लिए उत्तरदायी है। कौन सी वित्तीय संस्था? राजसिको, रिको, राजस्थान वित्त निगम या दोस्तों रिडको। देखिए दोस्तों हस्तशिल्पियों के लिए दोस्तों जो, जो भी संस्था काम करती है ना, हस्तशिल्पियों के बारे में किसी भी प्रकार से संबंधित संस्था का नाम आए तो दोस्तों आपको राजसिको करना है, इस बात का ध्यान रखना। उत्तर नंबर एक बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों मैं राजसिको और रिको, रिको के बारे में कुछ आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट बताता हूँ। यहाँ पर दोस्तों नोट करना, मैं बात बात कर रहा हूँ भाई राजसिको की, है ना, राजसिको की दोस्तों बात कर रहा हूँ। ये हो गया हमारा राजसिको, ठीक है। इसकी स्थापना दोस्तों कब हुई थी? सबसे पहले तो मैं ये बात करूँ तो इसकी स्थापना हुई थी तीन जून उन्नीस सौ इकसठ को दोस्तों राजसिको की स्थापना हुई थी, ठीक है। इसका पूरा नाम क्या है तो दोस्तों यहाँ पे नोट करना है, राजस्थान, राजस्थान स्मॉल इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रीज है ना, इंडस्ट्रीज, राजस्थान स्मॉल इंडस्ट्रीज। आगे दोस्तों नोट करना कॉरपोरेशन है ना, Corporation, Rajasthan small industries corporation, ये दोस्तों इसका पूरा नाम है। हिंदी में बोले तो दोस्तों राजस्थान लघु उद्योग निगम, राजस्थान लघु उद्योग निगम, ये हो गया हमारी राजसिको क्या होगी दोस्तों फुल फॉर्म, ठीक है। इसकी स्थापना हो गई। अगर दोस्तों आपको क्वेश्चन ये पूछ ले, नोट करना है, क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, अगर आपको क्वेश्चन ये पूछ ले कि हस्तशिल्पियों से, हस्तशिल्पियों से दोस्तों जो हाथ से, हाथ के द्वारा दोस्तों जो वस्तुएं बनाई जाती है उनको दोस्तों वित्तीय सहायता, हस्तशिल्पियों को वित्तीय, वित्तीय सहायता और दोस्तों कच्चा माल, जो कच्चा माल होता है, कच्चा माल उपलब्ध कौन सी संस्था करवाती है, अगर आपको क्वेश्चन ये पूछ ले तो दोस्तों यहाँ पे नोट करना, आपको राजसिको ही करना है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। और हस्तशिल्पियों से दोस्तों, हस्तशिल्पियों से सीधे डायरेक्ट दोस्तों उनके द्वारा जो उत्पादित माल होता है ना, उत्पादित माल उसको दोस्तों कौन सी संस्था खरीदती है, खरीदती है। अगर ऐसा क्वेश्चन भी आ जाए तब भी दोस्तों आपको राजसिको ही करना है। इसलिए दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं कि जहां पर हस्तशिल्पियों का नाम आ जाए, ठीक है, वहां पर आपको राजसिको करना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब दोस्तों मैं बात कर लेता हूं यहाँ पर देखिए दोस्तों रिको की, इसकी बात कर लेता हूँ, रिको की बात कर लेता हूँ। रिको की दोस्तों फुल फॉर्म क्या है, तो यहाँ पे नोट करना, रिको की फुल फॉर्म दोस्तों, रिको की फुल फॉर्म क्या है, राजस्थान राज्य औद्योगिक विकास एवं निवेश निगम। इसकी स्थापना दोस्तों 1980 में हुई थी, ठीक है। रिको की फुल फॉर्म क्या है, राजस्थान राज्य औद्योगिक विकास एवं दोस्तों निवेश निगम। आगे देखिए दोस्तों रिको संस्था क्या काम करती है, तो दोस्तों उद्योगों को, उद्योगों को, लघु उद्योगों नहीं भाई, उद्योगों को, उद्योगों को दोस्तों क्या काम करती है, इनके विकास के लिए, विकास को दोस्तों तीव्र गति प्रदान करने के लिए, तीव्र गति प्रदान करने के लिए दोस्तों काम करती है हमारी रिको। इस बात का ध्यान रखना है ना। औद्योगिकरण को बढ़ावा देने के लिए काम करती है कौन सी संस्था, रिको, ठीक है। अगर दोस्तों आपको राजस्थान वित्त निगम के बारे में पूछे, आर एफ सी के बारे में पूछे, तो इसकी स्थापना दोस्तों कब हुई थी, 1955 में दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। पूरा कंसेप्ट क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। ये दोस्तों राजस्थान वित्त निगम की स्थापना कब हुई थी, 1955 को। आगे देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्तानवे की अगर मैं बात करूं तो क्या बोल रहा है, वह स्थान जिसे प्राचीन भारत का टाटा नगर कहा जाता है, कौन सा है, तिलवाड़ा नगरी, रेड या दोस्तों नलियासर। तो प्राचीन भारत का टाटा नगर दोस्तों किसे कहा जाता है, रेड को कहा जाता है। उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। प्राचीन भारत का टाटा नगर किसे कहा जाता है, रेड को। और जो रेड सभ्यता है ना, ये दोस्तों कहाँ स्थित है, टोंक जिले में स्थित है, इस बात का ध्यान रखना। कहाँ पर स्थित है, टोंक जिले में। किस नदी के किनारे स्थित है, तो डील नदी के किनारे स्थित है। डील नदी के किनारे दोस्तों ये रेड स्थित है, इस बात का ध्यान रखना, जिसे प्राचीन भारत का टाटा नगर कहा जाता है। अगर दोस्तों इसी टोंक जिले में एक स्थान और है नगर, एक तो है एक तो रेड है और एक है नगर, इस बात का ध्यान रखना। और नगर सभ्यता अगर आपको पूछ ले तो दोस्तों इसको कारकोट सभ्यता भी कहा जाता है। कारकोट सभ्यता किसे कहा जाता है? तो नगर सभ्यता को कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी कहाँ स्थित है? ये भी टोंक जिले में स्थित है, ठीक है। इसके अलावा एक है नगरी, तो नगरी क्या है दोस्तों? नगरी किसका प्राचीन नाम है? नगरी दोस्तों मध्यमिका, मध्यमिका का प्राचीन नाम है नगरी, इस बात का ध्यान रखना। मध्यमिका क्या है प्राचीन नाम दोस्तों क्या है? नगरी है। सॉरी, नगरी का प्राचीन नाम क्या है दोस्तों? मध्यमिका, मैंने आपको उल्टा बता दिया, ठीक है। और नगरी दोस्तों ये चित्तौड़गढ़ जिले का एक शहर का नाम है नगरी, इस बात का ध्यान रखना। तो नगरी का प्राचीन नाम क्या है? मध्यमिका। वेरी इंपॉर्टेंट। तिलवाड़ा दोस्तों हमारा बाड़मेर में स्थित है, जहाँ पर लोक देवता मल्लीनाथ जी का मंदिर स्थित है। ये बोला दोस्तों पूर्व से पश्चिम की ओर सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए जिलों को, पूर्व से पश्चिम की ओर। सबसे पूर्व में दोस्तों हमारा धौलपुर जिला आ जाएगा, ये लो दोस्तों धौलपुर, ये आ गया हमारा धौलपुर। धौलपुर धौलपुर के बाद में दोस्तों क्या आएगा, यहाँ पे नोट करना हमारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। धौलपुर के बाद में आ जाएगा दोस्तों हमारा सबसे पूर्व से पश्चिम, तो पश्चिम में दोस्तों कौन सा जिला आएगा? जैसलमेर, जैसलमेर। ये हो गया पूर्व, ये हो गया पश्चिम, बचे दोस्तों दो जिले। आपको क्वेश्चन को कैसे सोल्व करना है इस बात में दोस्तों मैं आपको बात बता रहा हूँ, ठीक है। इधर आ जाएगा दोस्तों अजमेर और इधर आ जाएगा पाली, ठीक है। अब बताएं, अब मिला लीजिए दोस्तों, है ना। सबसे लास्ट में क्या जाएगा? धौलपुर, अजमेर, पाली और जैसलमेर। ये दोस्तों इसका क्या हो गया, क्रम हो गया पूर्व से पश्चिम की ओर, ठीक है। आप दोस्तों मिलान कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा भाई। यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन है हमारा, पंजाब शाह का उर्स दोस्तों कब मनाया जाता है? कितना गजब का प्रश्न है और हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पंजाब शाह का उर्स दोस्तों अजमेर में मनाया जाता है। अगर आपको पूछ ले राजस्थान में लालिया कालिया का मेला, लालिया कालिया का मेला कहाँ बढ़ता है, तो ये भी दोस्तों अजमेर में बढ़ता है। ये क्वेश्चन पटवार एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना, भविष्य में कभी पूछ ले तो गलती मत करना। आगे देखिए दोस्तों क्या बोला है, राजस्थान के लिए कहावत अकाल से संबंधित है। तीजो कुरियो आठों काल, इसमें कुरियो का क्या अर्थ है? कुरियो का दोस्तों अर्थ होता है इसमें अर्धकाल। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में भाई पूछा जा चुका है, ठीक है। तो उत्तर नंबर दोस्तों बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर ऐसा क्वेश्चन भविष्य में पूछ ले तो गलती मत करना। ये था दोस्तों आज का आपका दोस्तों Pashu Parichar के लिए भाई उनतीसवां मॉडल पेपर। और दोस्तों जल्द ही आपके लिए दोस्तों टेस्ट सीरीज लॉन्च होने वाली है। टेस्ट सीरीज दोस्तों क्या होने वाली है, लॉन्च होने वाली है। और दोस्तों कब लॉन्च होंगी तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो आपका ऐप है दोस्तों Q50GK classes के नाम से, वो दोस्तों शुक्रवार को बनकर रेडी हो जाएगा। शुक्रवार को दोस्तों बनकर रेडी हो जाएगा। और ये आपको टेस्ट सीरीज दोस्तों प्ले स्टोर पर जब आपको ऐप देखने को मिलेगा वो शुक्रवार को ही मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों उसमें जो टेस्ट सीरीज ऐड होंगी वो दोस्तों सोमवार तक भाई, सोमवार तक दोस्तों आपको अपनी टेस्ट सीरीज देखने को मिलेंगी Pashu Parichar के Part A और दोस्तों पार्ट बी, है ना, दोनों पार्टों की दोस्तों इसमें आपको टेस्ट सीरीज देखने को मिलेंगी। और दोस्तों इतनी अफोर्डेबल टेस्ट सीरीज है ना, गारंटी के साथ दोस्तों बता रहा हूँ, पूरे राजस्थान में आपको ऐसा कंटेंट देखने को नहीं मिलेगा। इतनी गरीब से गरीब विद्यार्थी दोस्तों इसको अफोर्ड कर सकता है। बिल्कुल दोस्तों इकतीस टेस्ट सीरीज देंगे हम दोस्तों आपको, इकतीस टेस्ट सीरीज देंगे जहां से दोस्तों आपकी एग्जाम में आपको खूब खूब क्वेश्चन देखने को मिलेगा। आप दोस्तों हमारा पढ़ाने का तरीका तो भाई जानते हो, 360 डिग्री से दोस्तों एनालिसिस करते हैं, बिल्कुल फुल डिटेल ऑथेंटिक कंटेंट दोस्तों होता है, और जहां से दोस्तों आपके एग्जाम में आपको खूब खूब क्वेश्चन मिलेगा। पहली बार में दोस्तों अगर आपको सिलेक्शन लेना है ना तो आप इतने सोच भी नहीं सकते, इतने दोस्तों कम प्राइस में, इतने एक अफोर्डेबल फीस में दोस्तों आपको टेस्ट सीरीज उपलब्ध कराएगा Q50GK classes. ये गारंटी है दोस्तों हमारी, है ना। तो भाई सोमवार को जाना, ऐप डाउनलोड करना और टेस्ट सीरीज दोस्तों ज्वाइन करना। बिल्कुल दोस्तों एकदम कम से कम फीस में दोस्तों आपको वो टेस्ट सीरीज देखने को मिलेगी। आज के लिए दोस्तों इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में जल्द ही।